कल मैंने आप सबसे इंस्टाग्राम पर पूछा दाना कि किस किस ने कितना कितना और क्या क्या डोनेट करा मुझे डियम करो मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि आप सबी ने खूब डोनेट करा लेकिन खूशी से जादा इस बात का गम भी है कि आप सबने डुनेट कम और एहसान जादा करा I have conducted भंडारा of 1000 persons I have donated वेरका मिल्क around 300 liters I have donated बास्मती राइस of 100 रुपीज पर केजी 100 रुपीज, nice I have donated, see my video in my feed, you will get to know I have donated 5000 रुपीज to sector 14 old age सिरफ एक समझदार लड़की मिली, जो की मेरी बहुत अच्छी दोस्त है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वो मेरी अच्छी दोस्त है, इसलिए वो समझदार है उसने लिखा, donation करके कभी भी बताते नहीं, don't do this और यह तो चलो, आम लोग वे, अमीर लोग भी पिछे नहीं आया आपके सूपर हीरो अक्षे कुमार ने 25 करोड रुपे दिये अमीर भडाना, हमारे यूट्यूबर ने भी 3,00,000 रुपे दिये अम्बानी सर, आप कहां पिछे रहेगे, 500 करोड आज कल इस संकट की गड़ी में सिरफ यह देखा जा रहा है, कि कौन कितना दान कर रहा है अक्षे कुमार ने 25 करोड रुपे दान करे, सलमान खाने कितने करे होंगे उसको तो 100 करोड करने चीए थे, नहीं यार, अक्षे कुमार सलमान खाने कितने करे, शारुख ने कितने करे अमित बडाना ने 3,00,000 रुपे डुनेट करे, कितने पैसे कमाता होगा चल अमिट ने इतने करे, बीबी ने कितने करे, चल बीबी ने इतने करे, आशीश ने कितने करे होंगे Sorry यार, माना आप सब पे बहुत पैसे है, बहुत ज़्यादा पैसे है लेकिन आपका दान दान नी यार आपसे बहतर तो वो इनसान है जो सरफ दो किलो ही दान करता हो लेकिन किसी को बिना बताए करता हो और वो उसी में खुश हो जाता हो कितना दान करा ये बताने से पहले आप अगर ये चेक कर लेंगे न कि आपने जितना दान करा वो जुरूत मन तक पहुंच पाया की नहीं उससे बड़ा दान कुछ नहीं होएगा लेकिन अगर आप वोई सोशल मीडिया पोस्ट करते रहोगे क्योंकि मुझे तो लगता आपका ये दान उन तक पहुंच भी रहा है क्योंकि कल रात मैंने कुछ गरीबों को एक चावल के पीछे लड़ते हो देखा था उसके बाद से मुझे पक्का विश्वास हो गया कि आप सब का दान कहीं और ही जा रहा है क्योंकि 25 क्रोड छोड़ी रगम ने होती 500 क्रोड छोड़ी रगम ने होती पोश्ट करने से पहले चेक कर ले वो पोँच गया है और वो किस कारण से यूज किया जा रहा है यह नहीं कि बस दान करा पोश्ट कर दिया छोड़ दो यार अगर वो सचमच उन तक पोँच रहा होता न तो आज इतने बंडारे ना लग रहे होते और प्लीज स्नैप्स बनाना अवोड करो दान करना शांती से करो और करके घर जाओ बेफालतू कि स्नैप्स बनाकर उन गरीबों को सिंपती दिलाकर क्या मिलेगा इससे अच्छा उनका पेटे न भर दो यार अच्छे से आप और हाँ खाना खाने से पहले एक चीज ध्यान में रखना जितना खाना हो उतना ही खाना अगर नई बूख लगे तो बाहर किसी गरीब को दे देना भगवान आपका बला करेगा